आज के इस सेशन में हम करेंगे appointment of director in casual agency तो पिछले कुछ session से हम different modes of appointment of director कर रहे हैं सभी ये concepts इजाम में बहुत important हैं तो सबसे पहले हम बात एक देख लें कि section is applicable only on public companies तो applicability की बात आप पहले यहां note कर लीजिए sir आपको कैसे पता लगा कि ये public companies के लिए applicable है बहुत अच्छा question है ये अभी last time एक session में मैं ये discuss कर रहा था तो एक student ने स्वाल पूछा sir कैसे पता लगे कैसे पता लगाते हूँ आप कि this section is applicable on public तो मैंने कहा ध्यान से सुनो ध्यान से सुनो भई जब तक section या concerned rule आपको applicability के बारे में ना बताए तब तक आपने ये assume करना होता है कि section is applicable on all companies तो applicability की बार या तो relevant section करेगा या relevant rule करेगा तो आपको कैसे पता लगेगा कि any provision is applicable on any type of company or not for that purpose you need to read section carefully and relevant rule carefully तो section 161 subsection 4 is applicable on public companies only तो appointment director in casual vacancy तो सबसे पहले लिखेंगे meaning of casual vacancy आईए सबसे पहले हमें से इसके meaning को ही यहाँ पर discuss कर लेते हैं करेंगे आप दिहान से बात को नोट करेंगे बैटा आप लिखते हैं तो आपकी involvement बढ़ जाती है ठीक है और अगर आपको सिर्फ सुनना है तो आपकी right hand side पर एक gear बटन है उसे प्रेस करेंगे और आप lecture की के tempo को बढ़ा सकते हैं आप लेक्चर के tempo को बढ़ा सकते हैं टेंपो समझते हैं क्या वर्ड यूज किया बटा टेंपो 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 वर्ड को समझना चाहते हो तो के ल सेहगल या बाबा सेहगल के गाने सुनना आपको समझ में आ जाएगा कि what is the meaning of tempo तो लेक्चर का tempo यानि speed delivery speed आप बढ़ाना चाहते हैं तो right hand side पर एक gearbox है उसे आप बढ़ा सकते हैं अगर आप सिर्फ सुन रहे हैं यदि आप सिर्फ लिख रहे हैं then फिर आपको जूरत नहीं है फिर आप मेरे speed के साथ ही चलिए और एक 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 word को अमूल का मखन लगा लगा करेंगे अपन इसका मतलब है वोकेशन ओफ ओफ ओफिस यानि जब डिरेक्टर का ओफिस वेकेंट हो जाता है तो उसे कहा जाता है casual vacancy of director sir हर vacancy को हम casual vacancy कहेंगे नहीं है हर vacancy casual vacancy नहीं होती आपने बात को ध्यान से लिखना है किस director की बात कर रहे हैं क्या सभी director की बात कर रहे हैं सभी director की भी बात नहीं कर रहे हैं और सभी companies की भी बात नहीं कर रहे हैं आपको एक-एक शब्द को लिखना है और याद करना है मेरा वर्ट सैफ नमबर आपके पास है ठीक है बटा I am existing in this world only for my student ठीक है तो मेरे students अगर systematic तरीके से मेरे से जुड़े हुए हैं तो तो आपका कोई भी corporate class का doubt नहीं रहेगा आपके life में या तो LK sony होगा या doubt होगा दोनों एक साथ नहीं रहेंगे I promise you means vacation of office of director appointed by the public company in general meeting appointed by the company yani pointed by the company भी कौंशी public company in general meeting in general meeting दिहान से आपने ये वली बात दिहान से आपने लिखनी है in general meeting यानि हर किसी director को नहीं उसी director की बात करेंगे ठीके बटा तो director appoint हुआ था एक टर्म के लिए उसकी एक tenure होती हूँ दिहान से बात को समझना और दिहान से बात को समझना तो यहां पर आप लिखेंगे मैं आपको समझा रहा हूँ एक concept अभवा के अंग्ट this is date of appointment this is date of appointment and यहां यहां हमने एक साल के लिए उसकी अपॉइंट्मेंट की थी हमने एक AGM से दूसरी AGM तक उसकी अपॉइंट्मेंट की थी तो दूसरी AGM पर उसकी टर्म उसकी टैन्योर कम्प्लीट हो जाती है यहां पर वकेंसी ठीक है वकेंसी ओन दिस देट दोसरी ऴकेंसी बका अप्लेशन की आज कर दिस दो जाती तेट the 시간 की वकेंसी एक है और वकेंसी पर तन्यरा आप पॉइंट्वेंट्वेंट्वेंप्लेशन if office becomes vacant okay if if office of director becomes vacant before the general meeting before the next AGM then search a vacancy then search a vacancy is called मैंने जम्शन लिया है कि हमने AGM से AGM पर appointment की है तो उसी के according में लिख रहा हूँ if office of director becomes vacant before the next AGM then such a vacancy is called casual vacancy अब यहां हम लिखेंगे different modes of casual vacancy different modes of casual vacancy हम समझेंगे reasons of casual vacancy हम समझेंगे reasons of casual vacancy इस वजह से resignation दे दिया इस वजह से disqualification हो गई इस वजह से DRD याद रखना DRD exam में मतलिक क्या ना DRD इस तो तुम्हारा DRD बना देगा वो याद रखने के लिए DRD याद रखना death, resignation and disqualification तो यहां हमने सिखा बेटा यहां पर हमने सिखा कि every vacancy इस एक्जाम्पल में हमने क्या लिखा इस एक्जाम्पल में जब आप लिख रहे हैं इस एक्जाम्पल को आप study कर रहे हैं तो एक्जाम्पल में हमने क्या लिखा Director is appointed One AGM यह section की exact wordings यहापर मैंने नहीं यूज करिये हैं Mostly वही wordings यूज किये हैं लेकिन इतो सर्फ सम्झाने के लिए था Director is appointed in One AGM To Next AGM Director is appointed In One AGM To Next AGM Section की exact wordings Provisions को आईए हम यहाँ लिख रहे थे Casual Vacancy का मतलब क्या लिखा Means Vacation of Office of Director Appointed by the Public Company In General Meeting Before His Terms Term of Office Expires Before His Term of Office Expires Focus is the key Focus कीजिए Concept पर In the Normal Course In the Normal Course Normal Course क्या होता? यानि Death नहीं होती Resignation नहीं होता Disqualification नहीं होती तो वो Vacancy Normal Vacancy होती ठीक है? तो यहाँ पर हम लिखेंगे What is Normal Vacancy? Normal Vacancy is If it is not caused by death If it is not caused by retirement If it is not caused by Disqualification If it is not caused by Disqualification चलिए आगे लिखेंगे Search Vacancy Maybe due to death Maybe Due to death Resignation Disqualification तो आपने बात को समझना है ध्यान से Etc. चलिए हमने देखा What is the meaning of Casual Vacancy? अब Vacancy हुई है तो Vacancy को Fill भी किया जाएगा Vacancy को खाली नहीं छोड़ा जाएगा Vacancy को Fill करने का भी Method हम सीखेंगे तो Different modes of हाँ लिखेंगे बटा साथ में मेरे लिख रहे हैं आप साथ में जरूर लिखिए Different modes of Filling of Vacancy अई अलग-अलग तरीके हम यहाँ पर फाइंड करेंगे Section 161 Subsection 4 के कोड़िंग Different modes of Filling of Casual Vacancy आप अगर आप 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 इसका अंसर लिखिए The Casual Vacancy एक्जाम में Question पूछे जाएगा तो पहले Casual Vacancy को Define करना और फिर लिखना Casual Vacancy अगर आपको Perfect answer लिखना भी सिखाूँगा आपके हसाथ अपने हाद से लिखकर बताऊँगा कि कैसे Perfect answer लिखा जाएगा You need toрать Perfect answer और मैं सिखाूँगा आपको सिखाँणा आपको क्या हाद से लिखकर दिखाँगा How to write a perfect answer Flawless answer कैसे लिखना है पे कोई भी मन में, पेपर चेकर के मन में, कोई भी point आई और उसका जवाब उसे मलना चाहिए, ठीक है, पेपर चेकर को अपना student समझो, कि जैसे कि वह आपका student है, जो पेपर चेक करेगा, आपका, ठीक है, उसे student समझना, या वह आपका answer पढ़ने के बाद उसकी knowledge बढ़ जाए किया बात कर रहा हूँ कर रहा हूँ ना खतरनाक बात कि इतना beautiful answer हो आपका इतना well structured answer हो world use किया well structured answer हो कि आपका answer बढ़के ना paper checker की knowledge बढ़ जाए इतना खतरनाक करना है आपने काम casual vacancy may be filled up to different modes of filling of vacancy देखेंगे पहली बात section कहता है as per the regulations in the articles of the company आप कैसे fill करेंगे अपने article में लिख लीजी as per articles of association of the company दूसरी articles silent है if no articles of association no provision in articles of association by the board of directors at a board meeting at a board meeting और board meeting में decision कैसे होते हैं? board meeting और board meeting में decision कैसे होते हैं? through board resolution ठीक है? तो कोई भी decision अगर directors को लेना है ठीक है? तो यहाँ पी इस point को मैं थोड़ा सा elaborate करना चाहूंगा आपको यह last word है तो स्वाल है how does how does board of directors take decision for for a company how does board of director take decision for a company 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 के लिए directors decision कैसे देता है? how does board of directors take decision for a company? तो जवाब है जी by board resolution by board resolution और board resolution आप pass कर सकते हैं board meeting में board meeting में board meeting में और कैसे कर सकते हैं? by circulation calculation तो यहाँ पर section 161 sub section 4 में expressly कह दिया क्या कह दिया? कि board of director करेंगे resolution पास करेंगे board of directors resolution पास करेंगे तो वो resolution board meeting में पास होगा expressly लिखा है board meeting उसका मतलब है यहाँ पर board meeting लिखा जाने का क्या मतलब है? इसका मतलब है that is आप दियान से बात को लिखेंगे that is not as not as as by resolution by circulation by resolution by circulation तो resolution दो तरीके से पास हो सकते हैं board meeting में भी हो सकते हैं और circulation से भी पास हो सकते हैं लेकिन यहाँ पर section 161 sub section 4 में specially कह दिया उसने कि board meeting में resolution पास करना है चलिए अब हम next point discuss करेंगे tenure of directors appointed in casual vacancy अब हम discuss करेंगे tenure कोई भी point नहीं छोड़ूंगा यह lecture attend करने के बाद casual vacancy पर कोई भी point नहीं छोड़ूंगा और इससे next session भी आपने attend करना है जिसमें मैं first directors additional directors alternate directors और director in casual vacancy चारों को analysis करूंगा चारों को एक अठी एक ही जगा समझाओंगा वो भी आपने attend करना है tenure of director tenure of office of director सही तरी के से लिखिए tenure of office of director appointed in casual vacancy appointed in casual vacancy casual vacancy में point हुआ है director तो उसकी tenure क्या रहेगी तो बहुत ही समझदारी के साथ आपने इसका जवाब लिखना है अब जो original director था जिसकी death हुई उसके place पे हमने vacancy को fill कर दिया तो जो period original director का था उस period में उस period तक वो director रहेगा आईए दिखलें इसको simple language के अंदर आपने लिखनाचा आपने थे खा आपने वाचे को इसका रहेगे you can see holds office till the end of the term of the original director तो एक important point आपने यहां पे और इसमें add करना है आपने section 152 में meaning of retiring director पड़ा था तो यहां लिख लेजिए if a director if a director a इस अप सुथ लिखिए ड्रेक्तर स्थाष्डंप्स अप्षाउ जान लुड में जाफ्ड़र ड्रॉंग चास्वल ग्यंशी कि रहां टॉर। ड्रेक्तर आप्टेड इंक आप्टेड विंकि से एंक रहां जाई विंक गि मुंगर। , from office, he will not be treated as retiring director under section 152 हम उसे retiring director नहीं मानेंगे तो बहुत अच्छे से आपने बात को सिखना है different modes of filling of casual vacancy देखे tenure of office of director appointed in casual vacancy हमने देखा आप इस point को अच्छे से note कर लेगे तो casual vacancy को हमने समझा कि casual vacancy means a vacancy due to DRD death resignation disqualification अब एक case को analysis करते हैं shareholder एक example दे रहा हूँ अब अपने मन में इसका अंसर दे न shareholders appointed a person appointed a person as a director in the general meeting but he refused to accept the directorship तो shareholder ने उसे director point किया लेकिन उसने directorship को accept करने से refuse कर दिया तो vacancy हुई के नहीं हुई ठीक है is this a casual vacancy स्वाल है is this a casual vacancy इसका जवाब आईए हम लिखेंगे answer इसका लिखेंगे no this is not a casual vacancy this is not a casual vacancy logic सुन लिजे क्यों logic होना चाहिए there must be a logic behind every law every rule no this is not a casual vacancy पहले तो आपने ठीक है ठीक है casual vacancy यहाँ पर नहीं create होती है क्यों नहीं होती है बहिए vacancy का मतलब क्या है पहले बात तो vacancy ही नहीं है तो casual vacancy कैसे बालेंगे vacancy of office vacancy of office does not arise स्वाल ही नहीं है जी vacancy का तो does not arise vacancy of office does not arise लिकिए when the director had not when the director had not assume office in the first place पहली बात तो यह है उसने office assume ही नहीं किया तो concept क्या बना non-acceptance of directorship is no casual vacancy non-acceptance of directorship हाँ vacancy तो देखो हुई है vacancy का मतलब office shareholder ने fill किया था लेकिन उसने assume ही नहीं किया अब यहाँ पे place तो देखो खाली हुआ है vacancy तो हुई है लेकिन इसे हम vacancy नहीं कह सकते क्योंकि उसने तो office स्थान तो रिक्त हुआ है यह बात ठीक है कि X को हमने director बनाया था है उसने directorship यह assume नहीं करी लेकिन technically section 161.4 के according हम बात कर रहे हैं वैसे तो vacancy हुई है literally तो अगर हम literally देखे तो there is a vacancy but according to section 161.4 is not a vacancy no acceptance of directorship no vacancy no vacancy तो vacancy के लिए क्या है कि एक public company ने general meeting में director point किया हो और उस director की death हो गई हो उसने resign दे दिया हो या उसकी disqualification हो गई हो उस point को हम ठीक है पेटा उस point को हम casual vacancy कहेंगे अब यहाँ पे एक सवाल है बड़ा technical बड़ा interesting कि vacancy हो गई है fill भी आपने करनी है fill करने के तरीके भी हमने सीख लिए है पर सवाल यह है कि is it mandatory to fill casual vacancy आई एक question लिखेंगे is it mandatory is it mandatory यानि compulsory by law to fill casual vacancy क्या यह जुरूरी है भाई कि आपने fill करनी है इस काँ साथ हम लिखेंगे no there is no legal obligation there is no legal obligation there is no legal obligation to fill up the casual vacancy to fill up the casual vacancy the board may resolve the board may resolve not to fill not to fill up casual vacancy एक काम पर कोई असर नहीं पड़ेगा vacancy से not to fill up तो directors decision ले सकते हैं कि हम नहीं भरेंगे vacancy को casual vacancy तो एक circular भी मैं discuss करना चाहता हूँ DCA circular है ठीक है आईए DCA का circular भी मैं आपके साथ discuss करना चाहता हूँ और उसके बाद मेरा नहीं ख्याल की कोई question और फिर कोई questions में बटा हम चेड़ेंगे points को questions करेंगे तो फिर और knowledge बड़ेगी लेकिन मेरा नहीं ख्याल की कोई question आपका रह गया कोई point रह गया तो डी सीए सर्कुलर डी सीए को अब एम सीए कहते थे लेकिन जब वहां पर आया था तो को अपर्टमेंट फंप्रेंट का सर्कुलर उनिसों शर्ट का सर्कुलर है 1967 का 1963 को इफ अचली के section 160 section 160 requirements should be satisfied section 160 requirements should be satisfied to reappoint a person acting against the casual vacancy acting against appointed for casual vacancy acted against the casual vacancy at the general meeting at the general meeting when the director in whose place in whose place he was appointed will have retired इसके उपर एक एक्जांपल मैं देना चाहता हूँ और ये इस चीज़ को example के थ्रू सम्झे रहे हैं for example X was appointed in one AGM by a public company Till the next AGM X was appointed in one AGM by a public company till the next AGM Before next AGM X was died in an accident To fill up the vacant place Vacant place Of X Y was appointed Under section 161 subsection 4 Now The company Now the company Wants To buy As a regular director In the next AGM In the next AGM Toh Yehaan peh Y must Fulfill The requirements of Section 60 160 Toh Kis person Ko section 160 Ki requirements Puri करनी पढ़ती है Who is not a retiring director ठीकर ठीक है Section 160 के requirement उस person को फूरी करनी पढ़ती है जो कि Retiring director नहीं है अब Technically एक आम आदमी के Point of view से देखें वैसे Technically तो Y Retire हुआ है लेकिन नहीं Y को हम Retiring director नहीं मानेंगे जब Y को Retiring director नहीं मानेंगे तो Section 160 उन सब लोगों के लिए है जिन्हें director बनाया जा रहा है और जो Already Retiring director नहीं है तो उन्हें उस procedure को Follow करना पड़ता है तो X अगर General meeting में director बनना चाहता है Full-fledged director यानि regular director बनना चाहता है तो X को Section 160 के requirements पूरी करनी होगी यह department का circular है शाबाज बेटा अब इस concept के साथ मैं एक और concept discuss करना चाहता हूँ आपके लोगों के साथ में चलिए हम discuss करेंगे Nominee Director Section 161 Subsection 3 Nominee Director तो पहले तो यह देखिए कि Nominee Director का मतलब क्या है देखो जी एक है Company आप पहले हम समझते हैं एक है Company और इस Company को bulk में लोग चाहिए अपनी financial requirements पूरी करने के लिए यह Company एक financial institution के साथ agreement करती है ठीक है financial institution के साथ agreement करती है ठीक है agreement agreement for loan bulk में loan चाहिए Company को financial institution से financial institution कहता है कि loan तो मैं दे दूँगा ठीक है loan तो मैं आपको दे दूँगा लेकिन एक condition है एक शर्त है मैं दी इस Company का control किस के पास है इस Company के board of directors के हाथ में इस Company का control है यानि इस loan से जो money आएगा जो money कंपनी के अंदर infuse होगा उसको use कौन करेंगे ये directors करेंगे तो वो उनका use for the purpose of loan उसका use कैसे होना चाहिए उसका use दो तरीके से हो सकता है एक तो उसका proper use हो सकता है यानि जिस मकसद के लिए वो loan लिया है या misuse भी हो सकता है misuse भी हो पैसा हो सकता है तो financial institution put a condition on the company कि we shall represent we shall appoint a director in your board of directors तो financial institution ये condition रखता है ठीक है this year nominates a person as director nominates a a person as director as in the board of directors of borrowing company क्या काम करेगा director यहाँ पर he shall act as a watchdog for the interest of financial institution he shall work as a watchdog for the interest of financial institution financial institution के interest को वो look after करेगा क्योंकि financial institution इसे nominate कर रहा है तो किसी कोई सिफारिश कर रहा है तो इसलिए इसको बोल रहे हैं यहाँ पर nominee director तो इस person को हम बोलेंगे क्या nominee ऐसे person को हम क्या बोलेंगे nominee director तो section 161 subsection 3 में आईए इसको concept हम note करेंगे और अच्छे से सिखने की कोशिश करेंगे section 161 subsection 3 में यह concept है nominee director का आप लिख लें तो बहतर रहेगा याद नहीं रहेगा क्योंकि छोटी छोटी बात याद नहीं रहती है nominee director जो board of director में director है लेकिन वो किसी ने nominate किया है government ने nominate किया हो सकता है या किसी financial institution ने nominate किया हो सकता है तो लिख लिजे subject to articles of association of our company 163 subsection 4 पढ़ रहे थे अब हमीं थोड़ी दर पहले वहाँ public company जब तक public company expressly ना कहा जाए जब तक application की बाद सबस्ट तरीके से ना कहा जाए तो हम यह मानेंगे कि provision सभी companies के लिए है the board may appoint the board may appoint any nominated person any nominated person as a nominee director अब स्वाल है who can nominate वे स्वाल है वारे वन में who can nominate who can nominate अई इसका जवाब भी हम ही देंगे तो section 161 subsection 3 अई इस्टिटूशन अई इस्टिटूशन और दूसरा है central government central government central government स्टिट गोवर्मेंट आपने ऐसे नहीं लिखते हैं मेरी तरह ऐसे आपने एक्जाम में नहीं लिखके आने हैं cg और sg पूरा लिखना है central government और state government आपने ऐसे नहीं लिखना any institution कोई institution कब कर पाएगा any institution कोई भी institution आके कहेगा कि मेरे डिरेक्टर को nominate कर लो नहीं भाई उसके लिए प्रावधान रखा है क्या प्रावधान है उसके लिए आई लिख लिजी इस बात को in presence of in presence of the provisions of any law उस financial institution के उपर कोई law applicable होता है माल लीजीए वो financial institution LIC है और LIC ये कहता है कि अगर LIC किसी कंपनी को 1000 करोड से ज़्यादा का लोन देगी तो अपना nominee director ज़रूर अपोइंट करेगी तो any institution in presence of the provision of any law किसी कानून के चलते financial institution के पास power आ सकती है to appoint director in the company provisions of any law for the time being in force for the time being in force or by any agreement or by any agreement या तो फिर financial institution ने company के साथ agreement कर लिया है देखो भई loan तो देदेंगे लेकि nominee director point करेंगे और central government और state government अपना nominee director का वो point करेगी बाइ वर्चू ओफ इस शेर होल्डिंग इन अ गॉर्वर्वर्मेंट यहां पर आपको पता होना चाहिए जी गॉर्वर्वर्वर्मेंट कंपनी क्या होती है पता होना चाहिए तो पता कर ले ना आप इस session में हम नहीं डिसकूस करने वाले बाइ वर्चू ओफ इस शेरहोल्डिंग इन आ गॉर्वर्मेंट कंपनी शाबाश वर्ण